Welcome students, कैसे हैं सभी, आपका अपने चैनल, Quick Science में बहुत बहुत वैलकम हैं, जैसा कि हम सीटेट साइंस पेपर टू की तैयारी कर रहे हैं, जो आपका एक्जाम होने वाला है साथ जुलाई को, और उसमें हम सारे important topic जो हैं, वो cover कर रहे हैं, उसे related जो question पूछे गया हैं, या जो question बन सकते हैं वो सारा हम cover करें उसी के इस साब से मैं आपको यह series करा रही हूं आज की class में जो topic हम देखने वाले हैं वो है आपका topic no.6 Fiver to fabric synthetic fiber plastic इस topic से question बनेगा बनेगा यह question और यह question आप easily करके ले जाएंगे लेकि जो notes आपने लिया उस notes में जब आप देखेंगे यह मैंने बहुत अच्छे से वहाँ पर पूरा अच्छे से आपको अच्छे से समझाया है तो वो आप अच्छे से देख लीजेगा पूरा fiber to fabric उसमें synthetic fiber plastic वाला सब अच्छे से देख लीजेगा और यह question देख लीजेग पर और आपको जो notes है सारे पीवाई क्यू साही topic सीरीज के questions विदांसर वो साही चीजे आपको मिल जाएंगी शौर्ट समरी भी मिल जाएगी और साथ में जो latest question है ते ही में जो offline paper हुआ विदांसर जो 24 में वो सब भी आपको वहां पर मिल जाएंगे यह topic important है और easy है क्योंकि इसमें बहुत जादा questions हमें नहीं देखने previous year जो notes है और जो 2-4 questions और भी मैंने add की है उन में से ही आपका question जो है वो बन जाएगा पहला question हम वो देखते हैं जो आपका latest अभी 2014 में जो offline paper हुआ था January में वो बना read the following statement carefully and select the correct option कत्मों को द्यान पूर्वक पढ़िए और सही विकल्प का चैन करिए रेहोन जो रेहोन है वो आपका synthetic fiber है एक संसलेशित तंटू है यह बात बिलकुल यहां पर सही हो जाएगी कभी कभी हम इसे semi synthetic fiber भी बोलते हैं पर कुल मिलाकर यह synthetic fiber है यह आपका संसलेशित तंटू ही होता है यह बात तो बिलकुल सही है rayon is made without using any natural raw material यह बात यहां पर गलत हो जाएगी rayon को बिना किसी प्राकर्तिक कच्चे माल के प्रियोग से बनाया जाता है यह बात गलत है तभी तो हम इसे कभी-कभी semi synthetic fiber बोलते हैं या कहते हैं कभी-कभी आपसे पूछ लेग या करत्रिम रेशा भी बोलते हैं कोश्चन बन सकता है artificial silk किसे बोलते हैं rayon को ही हम artificial silk बोलते हैं तो S1 मेरा यहां पर सही है लेकिन S2 मेरा false है तो यह कोश्चन बना था जिसमें option number second आपका सही हो जाएगा अग और कोश्चन आपसे क्या क्या बन सकते है strongest artificial fiber आपसे पूछ ल आपका सही होता है तो उससे भी कोश्चन बना था और बाकी जब आप ठीवरी पढ़ेंगे नोट में तो उसमें सब कुछ अच्छी से दे रखा है सबसे strongest natural fiber कौन सा होता है तो आपका silk होता है यह तो बहुत इजी है अब कभी-कभी जैसे हां पर यह artificial silk कहलाता है तो कभी-क कभी पूछ लेता है कि artificial wool हम किसे बोलते है तो वह आपका acrylic होता है यह acrylic भी synthetic fiber होता है संसलेशित आपका तंतू होता है जो कि आपका क्या कहलाता है artificial wool कहलाता है तो यह कोशन था जो latest बना था और इसे इंपोर्टन पॉइंट्ट है वह मैंने आपको अपको अच्छे से समझा यह इनमें से कौन सा रेशिय का प्रकार नहीं है मल्बरी सिल्क टसर, सिल्क, मुगा सिल्क यह सारी सिल्क के प्रकार होते है जो variety of Wilk होती है different silc warm से प्रापत होती है जबकि जो moth silk होती है यह variety of silver नहीं होती है ठीक है एक जब कि आपको याद रखना है तो मलबरी शिल्क, टसर, शिल्क, मुगा, शिल्क या है तंतु है वह किस से प्राप्त नहीं हो सकता, यह हमसे पूछा है, गौट जो बकरी है उससे प्राप्त हो सकता है, लामा, अल्पाका इन सब से प्राप्त होता है, मौथ तो अभी बताया, टाइप उससे प्राप्त यह नहीं हो सकता, तो option number D ही हां पर भी इसा हो जाएगा, दिख़ती है तिबबत और लखत के रिया में पाइंति है तो हमारा बाहर होिए तो यह पर आप अंगोरा गोट है धीक है इस वाम आपका अंगोरा गॉट नोसे बाकळ haven t七 इक है यह पाया पाई जाते है actual जम्मू कशमीर एक रखाँन होटी है जिसे हम क्या आपfeit होट सुन्मू कशमीर 1500 कर दू liberal यह बीपन सता है, बहुत अच्छा, लस्ट रस, मतलब बहुत चंकीला तंतु नहीं प्राप्थ होता है, जिसे हम क्या बोलता है, मोहेर क्या है, तो मोहेर जो है, एक याद रहना, लस्ट्रस फाइबर है, जो किस से अक्टेंड हो रहा है, जो आपकी अंगोरा गोट है, उससे जो है यह obtained होता है तो यह सब NCRT में जिक्र हुए इन पॉइंट्स के तो इनको मैंने पूरा आपको दे दिया है क्योंकि यह एक्जाम्प्लर कोशन में भी दे रखे हैं तो यह important है यह अभी तक बने नहीं है एक आप से मैस्दाफ लूइंग में करके यह कोशन भी बन सकता है कि पश्मीना जो शॉल होता है मतलब एक MCQ जो है वहां पर NCRT में है तो वहां पर यह कोशन आपका बन सकता है इसमें बेसिकली आपसे यह पूछ लेगा कैमल वूल से क्या पराप्त होता है अंगोरा वूल से क्या पराप्त होता है कश्मीरी जो गोट होती है कश्मीर की बक शची के बैबी ये बनाए जाते हैं और जो लुंके ब्डुल ऐट ये भीडुस की दिए जा गो से जानों पना जाते हैं लोय वरीटृ मैंज हो दिया यहां मैंने बहु disposable belongs to you कि अ मैंने पंचिंग करें यहां शचारी मैं गटर गाना ऑफको moिश прим French जो अभी तक नहीं बना है, which statement out the flowing is incorrect, कौन सा कथन यहां पर गलत है, यह हमें आपको बताना है, यह इंपोर्टन है, बन सकता है, तिक है, NCRT में साहे पॉइंट जी रखें, सूफी संथ कवीर वॉजा वीवर, यह बात यहां पर सही है, ठीक है, to make fabric, the fiber are first converted to yarn, ठीक है, fiber क्या होता है? कच्चा raw material, ठीक है, जैसे wool हो गई, wool क्या है, आपकी जो oon है, जो sheep के ओपर लगी भी है, तो Giggles को हम क्या बनाते हैं? तागों में, यान में, वो convert होती है, ये बात भी सही है, इन इंडिया, जूट is mainly grown in केरला एन पंजाब, ये बात यहां पर गलत होगे, जूट जो है, याँ रखेंगे, जो गनी बैक्स होते हैं, बोरी वगेरा होती हैं, उनको बनाने में हम जूट का यूज करते हैं, तो ये जो जूट है, मिलनी कहां पर grow होती है, बिहार, बेस बिंगॉल, असाम और आंधरप्रदेश, ये जो यहां है, इनमें आपके जूट जो है, वो grown होती है, ये important है, आपको याद रखना है, तो बी option ही यहां पर क्या है, आपका गलत है, पाके use of चर्का was popularized by महातमा गांधी as a part of independence movement, ब्लगू सही बात है ये, ठीक है, और चर्के का हम use yarn, जो तागों को लपेटने के लिए हैं, उसमें भी हम चर्के का परियोग करते हैं, तो ये सार प्लास्टिक वाला टॉपिक है, वो भी हाँ पर कवर होता है, जब हम NCRT में चैप्टर जेखते हैं, सिंथेटिक फाइवर साथ में उसमें प्लास्टिक वाला जो चैप्टर है, वो भी कवर वहाँ पर हो जाता है, तो सीटेट साइंस 2011 में ये question बना था, बेकलाइट is used in making electrical appliances because it is a, बेकलाइट का उपयोग बिजली के उपकरन बनाने में किया जाता है, यह क्या है, देखे, यहाँ पर आपको एक concept समझना होगा, प्लास्टिक का, कि दो तरह के प्लास्टिक होते है, एक प्लास्टिक होता है आपका थर्मो प्लास्टिक, कौन सा प्लास्टिक होता है एक होता है थर्मो प्लास्टिक, एक होता है आपका थर्मो सेटिंग, उसमें सेटिंग वर्ड और जाता है, थर्मो सेटिंग प्लास्टिक, यह जो थर्मो प्लास्टिक होता है, यह इजिली जब हम इसको हीट करते हैं, तो यह पिघल जाता है, और पिघलने के बाद फिर से रखेंगे अगर आप से पूछ ले, थर्मो प्लास्टिक के कोन-कौन से एक्जाम्पल हैं, जो इजिली हीट होकर पिगल जाती है, पी वी सी पोली विनाइल क्लोराइड और आपका पॉली थीन जो है ये एक्जामपल होंगे थर्मो प्लास्टिक के, उसके अलावा कुछ और एक्जामपल हैं थर्मो प्लास्टिक के जैसे नायल怎麼辦 हो गया, ये आपका non sticky cooker वगेरा जो utensils होते हैं बढ़तन होते हैं non sticky वाले वो किसके बने होते हैं वो teflon के ही बने होते हैं ये बात भी आपको याद रखनी होगी तो ये सारे के सारे example है किसके thermoplastic के दूसरी plastic होती है जो NCRT में दी है thermosetting setting का मतलब ही यहाँ पर बताता है कि जब हम उन्हें heat करते हैं तो वो पिघलेंगे नहीं वो heat के bad conductor होते हैं वो असानी से पिघलते नहीं है तो वो thermosetting plastic होते हैं और उसके जो example NCRT में दिये है वो है backlight और melamine तो अब clear हुआ इसलिए जो backlight होता है जैसे setting थर्मosetting यह बताता है कि वो एक बार set हो गए तो वो set ही रहते है तो backlight का हम इसी वज़े से electrical appliances जो होते है बिजली के जो उप करण है उनमें प्रियोग करते हैं क्योंकि यह good insulator होता है electricity का बिजली का अच्छा insulator होता है और यह अगर लगा होता है तो वहाँ पर current नहीं लगता जैसे आपने देखा होगा switches वगेरा तो वो backlight के बने होते हैं कभी-कभी यह भी पूछ लेता है जो cooker का handle होता है वो किसका बना होता है तो वो भी आपका backlight का बना होता है वो इसलिए बना होता है क्योंकि वो good insulator electricity के साथ-साथ good insulator है किसका heat का भी तो याद रखेंगे heat और electricity दोनों का ही insulator या पिर हम यह भी बोल सकते हैं bad conductor है किसके heat और electricity के कौन से backlight और melamine और दोनों किसके उधारन होते हैं thermos setting के उधारन होते हैं मुझे लगता है यह अब आपको अच्छे से clear हो गया होगा अगर कोई question बने तो आप इसलिए उसको कर देंगे तो option 4 यहां पर answer था next question second जो कि आपका 2012 की science में question मना अज मेरे तबिया थोड़ी खराब हो रही है जुखाम मेरे को हो रहा है काफी तो थोड़ा सा आवाज में उसको थोड़ा सा देख लिजेगा PET bottles and jars are commonly used for storing edible items PET is a very familiar form of क्या यह हमको यहां पर बताना है आम तोर पर खाद्य सामगरी को रखने के लिए जो PET बोतले और जारों का प्रियोग किया जाता है तो यहां पर यह जो PET है यह सूप परिजित प्रकार है किसका यह हमको बताना है तो यह हमारा क्या है यह polyester है यह आपको याद रखना होगा important है PET polyethylene terafetolate इसकी full form क्या है polyethylene terafetolate यह आपका किस plastic में आता है पहली बात तो आपको यह पता होना चाहिए यह भी आपका जैसे PVC सेम ऐसे ही PET यह भी आपका thermoplastic में आता है ना कि thermosetting में तो यह thermoplastic में ही आता है और यह किस family का है यह polyester जो है उसमें हम इसको consider करते हैं और cloth वगेरा जो है उनमें भी इसका प्रियोग किया जाता है और खाद्य समगरी के लिए जो बोतल वगेरा है container of liquid वगेरा जो है उनके लिए भी PET का प्रियोग किया जाता है तो याद रखेंगे एक तो यह thermoplastic है और यह क्या है यह आपका polyester जो है उसकी category में आता है तो clear हुआ option number जो आपका second है वो यहाँ पर सही हो जाएगा अब देखें यहाँ पर बात लिखी है acrylic की और rayon की यह भी आपको याद रखने होंगे यह जो acrylic होता है ना इसे हम artificial wool बोलते हैं जो wool होती है आपकी उन होती है वो हमें किस से मिलती है वो sheep से मिलती है अब देखें दो तरह के fiber होते हैं fiber मतलब तन्तू और fiber आप अप confuse होंगे कि एक word starting में मैं ने बोला था fiber और उसके बाद बोला था fabric है ना तो दोनों में confuse नहीं होना है fiber क्या होता है जो raw material हम plant और animal से plant वो प्राप्त करते हैं जैसे sheep होती है उससे हमें क्या मिलती है wool मिलती है तो यह जो wool है यह क्या है यह fiber है जो raw material है plant से हमें क्या मिलता है jute मिलता है तो jute क्या है यह हमारा fiber है जो raw material है बाद में हम यह क्या करते हैं इस fiber का यह जो fiber होता है यह जो तंतू होता है इसका यान बनाते हैं तागा बनाते हैं और इस यान से बाद में हमें क्या मिलता है फैबरिक जो है कपड़ा जो है वो हमें प्राप्त हो जाता है तो फाइवर आपका क्या है रौ मैटीरियल है जो हमें प्लांट और एनिमल से मिल रहा है उससे फिर हम तागा बनाते हैं और उ रेवर ज फठी है बहुत महेंगा होता है अब हर जगा तो सिल्क यूज नहीं कर सकते है तो इसलिए हम सैमे सिंथेटिक फाइबर यूज करते हैं रेवर जो बनने किस से वुड के पल्पจะ यह कोशन भी बहुत बार बनता है यह जो rayon होता है और यह जो acrylic है acrylic नी sorry rayon जो है यह किससे बनता है तो यह यह ना तो natural है ना यह synthetic है यह बीच में आता है इसलिए हम इसे क्या बोलते हैं rayon को semi synthetic fiber बोलते हैं जो हमें कहां से मिलता है wood के pulp से जो cast होता है उसकी लुगदी से यह हमें प्राप्त होता है और इसे हम क artificial silk बोलते हैं तो यह question बनता है कि किसे हम artificial silk बोलते हैं rayon को artificial silk बोलते हैं और यह जो acrylic जो की हमारा synthetic fiber है acrylic हो गया nylon हो गया यह synthetic fiber होते हैं और एक होते हैं आपके natural fiber जो हमें प्राकरती से मिलते हैं जैसे jute हो गया cotton हो गया wool हो गया तो यह हमें naturally मिलते हैं कुछ मानव जो है human बन दो यहां से भी कोशन आपको देखने को मिलेगा तो यहां पर आनसर था आपको जो सीटेट साइंस 2012 क्योंकि पहले दो दो जून में होता था जनवरी में होता था तो इस तरह से 2012 ही यहां पर लिखा है which one of the flowing mad made fiber is also called artificial silk अब तुम मुझे बताने की जरुवत नहीं है सारे बच्चे यहाँ पर आंसर कर देंगे यह जो rayon होता है इसे ही हम क्या बोलते हैं artificial silk बोलते हैं अगर इसकी जगा artificial wool लिखा होता तब हमारा आंसर होता option number 4 acrylic जो है वो हमारा artificial wool होता है ठीक है बाकी के बाद अभी हम आगे करेंगे और next question 4 जो है यह हमारा 2015 में बना और यहाँ पर पूछी गई common characteristics of plastic तो plastic के जो समान्य विशिष्ट गुण है वो हमें यहाँ पर बताने है अब देखे जो plastic होती है यह आपकी durable होती है टिकाओ होती है अगर आप चेयर वगएरा खरीते हैं प्लास्टिक के तो वो लंबे समय तक चलती है हलकी होती है वेट में वजन में हलके होती है यह बात यहाँ पर सही है और यह आपकी non-reactive होती है ऐसा थोड़ी होता है plastic किसी से reaction करती है तो plastic आपकी non-reactive होती है यह ना तो good conductor of electricity होती है ना यह good conductor of heat होती है इस वज़े से बचेवे साय option जो है वो गलत है option number C हाँ पर सही है टिकाओ बजन में हलके और अनभिकिरिया शील होती है प्लास्टिक तो option number C हाँ पर सही है और दो तरह की plastic है मैंने आपको बता दी एक थर्मो प्लास्टिक और एक थर्मो सेटिंग प्लास्टिक next question देखते है question number 5 जो हमारा सीटन साइंस 2016 में बनाता select the true statement from the flowing निमलिकित में से सत्यकतन जो है वो हमें यहाँ पर छाटना है melamine इस थर्मो प्लास्टिक नहीं पहली बात तो यहाँ पर गलत हो गई अब दूसरे option में कहेरा है कि दोनो की दोनो थर्मो प्लास्टिक है नहीं यह दोनो थर्मो प्लास्टिक नहीं है इसकी जगा अगर PVC लिखा होता और साथ में क्या लिख दिया होता यहान पर PET लिख दिया होता तो ये सारे के सारे क्या होते ये थर्मो प्लास्टिक होते लेकिन बेकलाइट और मेलमाइन क्या है वो आपकी थर्मो सेटिंग प्लास्टिंग है तो option number C जो है वो यहाँ पर सही होगा बेकलाइट और मेलमाइन दोनों ही थर्मो सेटिंग प्लास्टिक है तो option number 3 जो है वो हमारा यहाँ पर सही हुग next question दिखते है question number 6 जो सीटेट साइंस 2020 में बना और यह बहुत important question है ऐसा question आपको आगे भी देखने जरूर मिलेगा which of the following statement is not true regarding life cycle of silk warm and production of silk fiber रेशम के जीवन चक्र और रेशम फाइवर के उत्पादन के संबंध में कौन सा कथन यहाँ पर सही नहीं है यह हमको बताना है इसको देखने से पहले मैं आपको एक concept समझाती हूँ और उसके बाद आप इस तरह का अगर कोशन बनता है कभी आप गलत नहीं करेंगे देखे सबसे पहले जो होता है female silk moth होती है जो female silk कीडा होता है वो क्या करता है कीट जो होता है जो female silk कीट होती है वो क्या करती है वो अंडे देती है क्या करती है अंडे देती है और ये जो अंडे हो जाते हैं ये है छोकर फूट कर क्या बनते हैं ये लारवा बनते हैं क्या बनते हैं लारवा बनते हैं और इसी लारवा को जो ये फीमेल सिल्क मौत का जो लारवा है रेशम कीट का जो लारवा होता है इसे ही हम क्या बोलते हैं इसे हम कैटर पिलर बोलते ह अब यह जो catapillar है, इसे हम रखते है, इस पर मलबरी की पतियां होती है, जो शैटूत की पतियां होती है, उस पर हम इसको रख देते हैं, और यह क्या करता है, शैटूत की पतियों को खूब घाता झाटा है, और इस ज़ autant जो इसका development होता है, उसे हम क्या बोलते हैं उसे हम प्यूपा बोलती है जिस वक्त ये खाता है और खाके खूब अच्छा मोटा हो जाता है तो वो स्टेज में जब ये बढ़ता है वो होती है आपकी प्यूपा ठीक है फिर ये आगे क्या करता है प्यूपा जो होता है ये ऐसे एट के स्टक्चर म बना जाता है को रदूपा कि तरह से ब्यिवद को पूरी तरह से खाना वाना यह खुनता है में इसके बाद सिलक जब बनाता है स्कुन होस सकी daug और पित कुः कोकून के अंदर तर तरो क्त quick-dartयार का उंसे वहां पर निकल जाती है फित कोन के अंदर प्रोषन वहां निकल जाते हैं प्यूपा केटरपिलर में डेवलप नहीं होता, जो सिल्क मौथ है लारवा का वही तो केटरपिलर बनता है, जो प्यूपा है वो तो आगे की स्टेज है, जब वो शेहतूत की पत्या जो है खाता है और अपने आपको डेवलप कर लेता है, तो वो स्टेज में वो केटरपिलर द्वारा स्त्रावित प्रोटीन होते हैं जिसे हम क्या बोलते हैं ककून बोलते हैं और इसी ककून से हमें जो सिल्क यान है जो तागा है रेशम के कीट के ककून से रेशम का धागा जो है वो हमें प्राप्त होता है तो ककून जो है सिल्क मोत का रेशम कीट का जो ककून उसने बना लिया अपने उपर उसी से हमें क्या मिलता है सिल्क का यान जो रेशम का धागा है वो हमें मिलता है और यहाँ पर लिखा भी है देखे यह वाली बात वें दा केटरपिलर इस फुल ग्रोथ यहाँ पर गलत बात जो है वो ऑप्शन नमबर सेकेंड है नेक्ट कोशन देखते हैं कोशन नमबर सेवन यह कोशन आपका दिसंबर दो हजार इकेस में बना दा मेजर रीजन फॉर यूजिंग बैकलाइट फॉर हैंडल ओफ प्रेशर कूकर इस देखे तो कोशन कहीं न कहीं प्रिवियस यर से रिलेट होकर बनते हैं प्रेशर कूकर के हैंडल के लिए हम बैकलाइट का उप्योग करने के पीछे मुख्या कारण हमारा क्या होता है कि यह बैड कंडक्टर होता है heat का उश्मा का कुछालक होता है तो handle तक heat जो है वो पहुँच नहीं पाती जिसकी वज़े से हम उसे असानी से पकड़ पाती है तो ये बात आप याद आखेंगे जो back light होता है ये heat का भी bad conductor होता है और जब electricity से related question बने तो वहाँ पर हम किस पर टिक करते it is a bad conductor of electricity तो जब heat से related करके question पूछे back light में तो आप answer देंगे bad conductor of heat जब electrical appliances को देकर पूछे question तो आप answer देंगे it is a bad conductor of electricity तो कुल मिलाकर ये है ये जो back light होता है ये दोनों ही bad conductor होता है किसका heat का भी और electricity का उश्मा और विधुत्तों का ही कुछालक होता है तो यहां पर answer होगा option number a क्योंकि यहां पर handle pressure cooker heat के संधर्व में पूछा गया था तो option a यहां पर answer होगा next question देखते हैं 8th question इसको अच्छे से समझने के कोशिश करिएगा यहां पर ये seated signs में 23 December 2021 की shift में जो था बना था stifling is applied to prevent the emergence of silk moth and prevent the silk for long period of time in the form of cocoon देखे रेशम के कीड़े को बहार निकलने से रोकने और रेशम को क्रमी कोश के रूप में लंबे समय तक सुरक्षित रखने के लिए कुचलने की विधी अपनाई जाती है ये बात बिलकुल सही है देखे होता क्या है जब silk moth अपने उपर silk का fiber cocoon बना रहा होता है तो उस समय वो बहाँ पर develop होकर बाहर निकलने की कोशिश भी करता है जो आपका रेशम का कीड होता है silk moth होता है तो उसको रोकने के लिए ताकि जादा से जादा cocoon वो बनाए और लंबे समय तक जो है हम उसको prevent कर सकें तो उसके लिए हम क्या करते हैं boiling वगरा कर देती है boiling करते हैं या sun heat में हम उसको रख देती है जिस से क्या होता है वो जो अंदर का silk moth है वो मर जाता है और वो cocoon जो है वो लंबे समय तक long period तक हम उसको रख पाती है तो ये stippling होता है, कुचलने की विधी होती है, ये अपनाई जाती है, तो ये बात यहाँ पर बिल्कुल सही है, इसके पीछे का reason यहाँ पर क्या दे रखा है, ये जो अहिम सा silk होती है, is the silk gathered after silk moth emerge from the cocoon, ये बात भी यहाँ पर सही है, लेकिन इस reason का, इस assertion से कोई मतलब नही ताकि वो हम इसलिए उसको रोकती है, ताकि वो क्या हो सके, जादा से जादा ककून जो है, वो वहाँ पर प्राप्त हो सके, तो वो असर्शन के साथ reason वो होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर ये जो क्रमी कोष्ट से रेशम के कीड़े के बहर निकलने के उपरांत जो रेश सिल्क मोत है, उसको हीट या वॉयल करने पर मार दिया जा रहा है, लेकिन यह जो अहिंसा रेशम होता है, इसमें जो ये सिल्क हमें प्राप्त होता है, इसमें जब ये सिल्क मोत बहर निकल जाता है, ककून से उसके बाद हम जो सिल्क है वो प्राप्त करती है, तो इसमें जो silk मौत है वो मरता नहीं है तो ये बहुत अच्छा method है ये non-violence वाला method भी कहलाता है तो दोनों बाते यहाँ पर सही है लेकिन इस reason का इस assertion से कोई संबंध नहीं है तो option number second यहाँ पर सही होगा दोनों सही है लेकिन R is not correct explanation of A अब यहाँ पर लिखा है यह जो अहिंसा मलबरी होती है इसे हम क्या बोलते हैं मटका सिल्क भी बोलते हैं इंडिया में तो याद रखेंगे जो अहिंसा मलबरी होती है उसे हम क्या बोलते हैं मटका सिल्क बोलते हैं इंडिया में इस प्रेडियूस भाई allowing the moth to hatch the cocoon before harvesting तो सिल्क को ककून को जो हमें हारवेस्ट करना है ककून को जो हमें निकालना है वो हम ककून को तब निकालेंगे जब सिल्क मौत वहां से अपने आप क्या करेगा हैच हो जाएगा लेकिन जो स्टिफलिंग हो रही थी उसमें क्या हो रहा था सिल्क मौत को हम बाहर नहीं निकलने दे रहे थे और उसी में क्या करे थे उसको मार दे रहे थे तो वो दूसरा मेथड है और ये वाला मेथड जो होता है बहुत अच्छा होता है इसी वज़े से ये जो अहिंसा सिल्क होती है इसे हम peace silk, cruelty free silk, non-violent silk refer करते हैं क्योंकि इस type of silk में क्या होता है जो silk produce होता है उसमें हम harm नहीं पहुचाते किसे silk warm को, silk moth जो बनेगा उसे हम harm वहाँ पर नहीं पहुचाते तो मुझे लगता है ये concept भी आपको पूरा अच्छे से clear हो गया होगा next question 9 जो आपका 29 December 2021 में बना और ये question 3 से 4 बार बन चुका है तो ये question important है, ये sequence आप से पूछ लिया जाएगा identify the correct sequence of step in the process of the hair of sheep to wool ये देखे जो sheep से हम पूरी wool बनाती है fiber से जो हम fabric बनाएंगे fiber तो क्या है raw material है जो plant और animal का है उससे बाद में हम क्या बना लेते हैं fabric जो है वो प्राप्त कर लेती है तो पूरा process क्या होता है वो हमें उसका जो चरण है, उसके सही करम जो है वो हमें यहाँ पर पहचानने है सबसे पहले जो sheep है, जो आपकी भेड है उसमें हम क्या करेंगे, उसकी sharing करेंगे, उन की कटाई करेंगे, तो हमें दो option में यहां दिखता है, second और fourth जो है, वो हमारा यहां पर answer हो सकता है, उसके बाद क्या है, हम क्या करते है, scouring करते हैं, अभी margin करते हैं, इस scouring को क्या बोलते है, धुलाई, धुलाई मतलग जो उसमे तेल है, ग्रीस वगएरा है, वो अच्छे से हम साफ करते हैं, क्योंकि जो शीप से हमने वूल वहाँ पर निकाली होती है, वो काफी गंदी होती है, तो उसको साफ करा जाता है, शीरिंग, उन कटाई के बाद हम क्या करते हैं, स्कावरिंग करते हैं, तो सी के बाद AI का दोनों option में दे रखा है उसके बाद क्या होती है उसके बाद यहां पर होती है आपकी sorting छटाई जो है फिर होगी means option number 4 जो है वो मेरा यहां पर answer हो जाएगा क्योंकि वहां पर क्या होता है कि जो शीद के कुछ हिस्से की wool होती है वो बहुत अच्छी होती है और कुछ हिस्से की wool होती है वो खराब होती है तो जो अच्छे हिस्से की wool होती है जैसे shoulder वगेरा पर बहुत अच्छी wool होती है तो उसको अलग करा जाता है तो अलग-अलग variety क कि आपने देखा, कपड़े मिलते हैं, पुछ अच्छे ज्यादा महंगे होता है, फिर श fidget जी होता है, divide data, sod enabled digital जो है वो यहां पर कर ली जाती है तो option number 4 जो है वो यहां पर सही जो चरण है वो यहां पर दिखा रहा है next question 10th 31 दिसंबर 2021 की shift में बना था यह जो गर सिल्क बैर केट होता है जो यह जो केट होता है जाधे में एंडे में से हम ही तो हम सिल्क बोलते है यह सिल्क बोलागая नहीं दोनो क там ऐ दोनों रेशम का कीट भी बता है और काता है और क्या सिंगेट करता Бmarkets Union a ठीड़ का बना होता है das andम का किखून गोज़न भी जो याद रखेंगे यह जो ककून होता है अगर कोश्चन बने किस सिल्क किस फाइवर का बना होता है तो यह आपका प्रोटीन का बना होता है तो अप्शन नमबर वन जो है वो यहां पर सही हो जाएगा कॉटन अगर पूछे कॉटन इस मेट अप फॉर्म विच तो याद रखेंगे वो सेल्लोस जो पॉलिमर होता है उससे बना होता है तो कॉटन के बारे में याद रखेंगे और पूछा जाए कि वो किस पॉलिमर से बना है तो जो कॉटन होता है वो सेल्लोस से बना होता है यह भ पल बना, डारेक्ट कोशन पूछे जाते हैं इन चैप्टरों से, बहुत ज़दा घुमा के कोशन नहीं मिलेंगे, सबसे मजबूत प्राकर्टिक तंतु जो होता है, वो आपका सिल्क होता है, जो रेशम होता है, वो सबसे स्ट्रॉंग फाइबर होता है, अगर इसकी जगा, नैचुरल की जगा, अगर इस बार ये पूछ लिया जाए, आपसे आर्टिफीशल, सबसे मजबूत आर्टिफीशल फाइबर कौन सा होता है, क्रत्रिम तंतु कौन सा होता है, तो उस केस में आपका आंसर होगा, नाइलोन, याद रखेंगे, जो नाइलोन होता है, ये सबस स्टेट्मेंट, जो सही कथन है, वो हमें यहाँ पर बताना है, थर्मो प्लास्टिक का यही फीचर होता है, पॉलिथीन, पेटी, नाइलोन, ये सब जो एक्राइलिक हैं, ये सब सब किस में आते हैं, ये थर्मो प्लास्टिक में ही आते हैं, थर्मो सैटिंग प्लास्टिक क तो हम सौफ्टन नहीं कर सकते हीट करने पर तो यह बात तो यहां पर गलत है तो मेरे ख्याल से ऑप्शन वनी यहां पर सही होगा क्योंकि बाकी सब तो यहां पर गलती होंगे क्योंकि एक ही तो सही हो सकते है और पहला हमें सही दिखी रहा है तो जो सौफ्ट हो सकती है हीट क फॉल्ट ध्रने पर प्लास्टिक होती द़िक्जार्ण की थर्मो प्लास्टिक नहीं, यह थर्मो प्लास्टिक कंपल होती है और यहां पर फूर्थ उप्शन में क्या बोल रहा है कि पॉलेथीन और पीवीसी जो होती है वो थर्मो सैटिंग के एक्जामपल होते हैं नहीं यह थर्मो प्लास्टिक के एक्जामपल होते हैं यह कोशन फिर से आ गया और अब मुझे लगता है यह बात आपके माइन में और कौन थर्मो सैटिंग में आते हैं तो ओप्शन नम्बर वन जो है वो यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नेक्स कोशन थर्टीन देखते हैं यह कोशन थोड़ा अलग सा कोशन बना था जो 10 जनवरी 2022 में बना था दा फ्लोइंग ऑब्जर्वेशन वर नोटिड ब बताँने है naум 2 बैसके उता लएक पड़ा नहीं बताने है बर्ण भिद ब्राइट लाइट एन ग्र्रेश ब्लैक ऐश इस लेफट तो यह जो हो घ्ल क को तो उसमें bright light, जो natural fiber होते हैं उनमें light चमकती है, वो पूरा जल जाती है, लेकिन जो synthetic fiber हो गए, जैसे nylon हो गया, acrylic हो गया, ये जलते नहीं है, ये चिपकते हैं, ठीक है, तो ये बात भी आदखेंगे, जो पूरी तरह से जलते हैं, वो आपके natural fiber होते है, तो यहाँ पर जो बात हो रही है, वो किसकी हो रही है, यहाँ पर बात हो रही है, सिल्क की, जब आप इसे जलाएंगे, तो black color की जो ash है, वो हमें देखने को मिलती है, burn by curling and produce dark crisp ash, ये जो dark crisp ash बनती है, ये वूल में भी बनती है, और ये denim में भी बनती है, जो denim होता है, ये cotton से बना होता है, याद र fiber, तो denim is made from natural fiber, जिसका नाम है क्या cotton, तो denim को भी अगर आप जलाएंगे, और wool को भी आप जलाएंगे, तो यहाँ पर curling, curl से बनते हैं, और साथ में जो dark crisp ash है, जो क्या होगी आपकी, सलेट, यहाँ पर गहरी गदगदी राख जो है, वो उतपन होती है, और जो melt करेंगे, पि rayon, rayon क्या है कि आपका semi-synthetic है, तो यह भी यहाँ पर जलता है, तो जो चिपकेगा, वो basically क्या होगा, nylon होगा, जो कि आपका क्या है, synthetic fiber है, कृत्रिम तंतू है, यह क्या होते हैं, चिपकते हैं, तो जब आग लगती है, तो कहते हैं, cotton के कपड़े ही हमें पहने चाही हो, कि आप इससे भी पहुँच जाते है, Z से ही कि जो burn करेगा, melt, melt करेगा जलने पर, जलने पर पिघल जाते हैं, वो synthetic fiber होते हैं, तो एक मातर इसी option में synthetic fiber दे रखा है, nylon, यह जो rayon है, क्योंकि तो semi-synthetic में आएगा, wool जो है, वो आपका natural होता है, तो answer है, यहाँ पर option number 3, तो यह जो सिल्क, denim, और nylon है, इनके बारे में यहाँ पर यह बात हुई थी, बाके wool के case में भी dark crisp ash, जो है, वो produce होती है, जूट के case में क्या होता है, यहाँ पर gray color की बहुत little amount में ash निकलेगी, या फिर हो सता है, ash जो है वो produce वहाँ पर ना ही हो, ठीक है, next question देखते है, question number 14, जो आपके involved होंगे in making wool from sheep, भेड से उन प्राप्त करने के जो चरण है, वो हमें बताने है, वीडियो को pause करें और खुद इसका answer जो है, वाप ठीक करें, यहाँ पर क्या answer होगा, तो answer होगा यहाँ पर क्या, option number 1, सबसे पहले आपके कटाई होगी, फिर अभी margin होगा, मतलब उसकी सफाई होगी, धुलाई होगी, फिर sorting होगी, छटाई होगी, फिर डाई होगी, फिर उसका हम तागा बना देंगे, और last में उसकी जो बुनाई है, वो वहाँ पर कर ली जा उन की तरह मिलता जुलता होता है, जिसका हम यूज करते हैं, सॉल और स्वेटर और ब्लैंकेट बनाने में, यूकि नैचुरल फाइबर मिल पाना इतना असान, बहुत जादा मातरा में नहीं मिल सकता, तो इसलिए उसको उसी का जैसे रूप में बनाने के लिए होते हैं, व आपका 10 जनवरी 2023 में साइंस के पीपर में कोशन बना था, read the flowing statement and select the correct option, कतनों को पढ़िये और सही विकल्प का यहां पर हमको चैन करना है, assertion और reasoning वाला कोशन है, अभी कतन यहां पर क्या दिया है, यह जो polyester के cloth होते हैं, जैसे nylon के कपड़े हो गए, तो यह कैसे होते हैं, polyester के जो कपड़े होते हैं, सूती कपड़ों से अधिक शीकृता से सूख जाते हैं, यह बिल्कुल सही बात है, आपने जो देखा होगा, जिम वगएरा में जो टीशट वगएरा पहनते हैं, वो जादा nylon की होती है, क्यों, वो easily क्या होती है, पसीने को सुखा देती है, वो तो यहां पर बिल्कुल सही है, और उसके पीछे रीजन यहां पर क्या दिया है, कि जो synthetic fiber होती है, वो absorb करते हैं, very less water, जो sunslicious ratio होते हैं, वो बहुत ही कम जलका fusion करते हैं, तेकि जो cotton के कपड़े होते हैं, उनमें जो छिदर होते हैं, वो बड़े-बड़े होते हैं, और वो जिसे क्या होता है, वो पानी को अपने अंदर जादा ले ही नहीं पाते हैं, वो पानी को जादा absorb कर दी ही पाते हैं, और इसी वज़े से वो जल्दी सूख जाते हैं, और जो polyester के कपड़े होते हैं, यह रिंकल फ्री होते हैं, इन पर रिंकल नहीं आता है, चिकने होते हैं शाइनी होते हैं तो ये असानी से सूख जाते हैं क्योंकि अपने अंदर पानी को एब्जॉर्व ही नहीं करते हैं ये reason भी सही है और assertion भी सही है तो option number first यहां पर सही है दोनों सकते हैं और एक ही सही जो है आर यहां पर व्याक्षान जो है वो कर रहा है कि संस्लेसी रेशे जो होते हैं बहुती कम जल जो हैं उसका अप्शूशन करते हैं नेक्स कोश्चन 17 ये भी कुछ इसी तरह से कोश्चन बना ये 11 जनवरी 2023 में बना रीट दा फ्लोइंग स्टेटमेंट फिर से वही है और सही विकल्प का चैन करें असर्शन और रीजनिंग अभी कथन और कारण यहां पर दिया है कि जो सिंथेटिक क्लोथ होते हैं ये सूती कपड़ों में होते हैं ना कि संशलिषित कपड़ों में तो जो रीजन दिया है वहांपर गलत है लेकिन जो असर्चन है वह यहां पर सही है तो ऑप्षन नम्बर थ्री यहां पर सही होगा जग Eu toStill है Parts लेकिन जो R है वो हमारा असत्य है false. Next question देखते हैं, question number 18, जो आपका seated science 12 जन्वरी 2023 में question बना, match the name of process in column 1 with description in column 2. यहां जो column 1 है, इस तम बन में जो प्रेकरम है, वो हमें दिये हैं, और उनकी जो व्याख्यान है, उनका जो explanation है, वो column second में दिया है, और इनके basis पर हमें इनका मिलान जो है, यहां पर करना है, यह होता है ओटाई, जिसे हम English में क्या बोलते हैं, इसमें क्या करते हैं, यह जो cotton के seeds होते हैं, उनसे हम cotton को प्लक करते हैं अपने hand से, कपास के बीजों से रेशम अलग करना, तो कपास का जो seed होता है, उससे जब हम cotton अपने हाथों से निकालते हैं, तो वो process आपका gaining या उटाई कहलाता है, तो A का मिलान जो है, वो यहां पर third से होगा, जो हमें दो option में देखने को मिलता है, उसके बाद आता है कताई, कताई को English में क्या बोलते हैं, अभी पीछे मैंने आपको समझाया था कि फाइबर होता है आपका raw material, उससे हम बनाते हैं क्या तागा, यान जो है वो हम बनाती है, और उस यान से क्या बन जाता है, आपका जो fabric होता है, जो कपड़ा होता है, वो बनता है, तो यह पूरा process भी आपको याद होना जी, कि सबसे पहले तन्तू आता है, फिर आपका क्या आता है, तागा आता है, यान आता है, और फिर आपका fabric जो वस्थर है, वो वहाँ पर आता है, तो यह process होता है, तो जब fiber से हम यान बनाते हैं, तंतू से जब हम तागा बनाते हैं तो वो process होता है आपका कताई, ratio से धागा बनाना आपका कताई या spinning होता है, B का मिलान 4 से होगा, 1 और 3 अप्षन दोनों अभी जा रहे हैं, एक होता है बुनाई और एक होता है बिनाई, यह जो बिनाई होता है इसमें क्या करते हैं हम धाग इनको आप अच्छे से याद भी कर लीजेगा कि गिनिंग क्या है सेपरेशन और फाइवर फ्रॉम कॉटन सीड स्पिनिंग क्या है जो हम तागा बना रही है किससे आपके तंतु से फाइवर से निटिंग में क्या होता है एक जो सिंगल यान है उससे हम जो फैवरिक है वस्तर यहां पर हमारा आंसर जो है वो हो जाएगा नेक्स कोशन 19 जो 13 जन्वरी में आपका कोशन बना सिंपल कोशन था जो लेटेस्ट यहां पर 13 जन्वरी 2021 लिग दिया है यह किस नहीं 13 जन्वरी 2023 के जो सैट है वहां पर यह कोशन बनाता विच ओफ द फ्लूइं इस प्रिपेर यहां पर सही होगा यह 4 important point लिखे हैं इनको याद रखेंगे rayon जो होता है उसे हम artificial silk बोलते हैं जो acrylic होता है उसे हम artificial wool बोलते हैं यह जो nylon होता है यह strongest synthetic fiber है और जो silk होता है वो आपका strongest natural fiber जो है वो होता है तो यहां पर जो हमारा cast की look the wood के pulp से जो बनता है जो stem में होता है तन किसी कर रहा है मोडिफाई मैंने नहीं क्या यह 2023 में कोश्चन मनाता आपका 19 जन्वरी 2023 में कि नाइलॉन इस यूज टू मेक पैराशूट देखे यह फीचर नाइलॉन के सारे हैं फाय रेजिस्टेंस को छोड़ने वैसे तो अगनी रौधी कुछ हद तक होता है लेकिन एक और फॉलोइंग प्रॉपर्टीज ओफ नाइलॉन मेक इट सूटेबल फॉर दिस परपस तो नाइलॉन की ऐसी कौन सी प्रॉपर्टीज है जो इसे पैराशूट में यूज करने के लिए बनाती है तो पैराशूट जो होते हैं वो हवा में उड़ते हैं तो सीधी सी बात है और यह इलास्टिक भी होता है यह लचीला भी होता है क्योंकि वो उसमें फिर डिरेक्शन दिखाने में जो पैराशूट में होगा उसमें मदद करेगा अब देखें इस शाइनी होता है यह जो नाइलॉन होता है यह सिंथेटिक फाइवर होते हैं यह शाइनी होते हैं कपड़े के परपस में पूछ रहा होता इसमें प्रलों के परपस में पूछा है तो इस वज़े से II ought F यहाँ पर नहीं आएंगे और जब E और F यहाँ पर नहीं आएंगे तो यह भी हट जायेगा अगनी रोधी होता है यह तो नहीं होगा तो यहाँ पर यह भी हटेगा और कुछ हद तक यह होता है, फायर रेजिस्टेंस होता है, लेकिन एक बार आग लग जाती है, तो चिपकता है, बेसिकली यही माना जाता है, अगनी या फायर वर्क जहां कर रहे होते हैं, वहां कॉटन कपड़ी ही पहने चाहिए, क्योंकि नायलॉन जो है वो चिपक जाता ह तो यहां पर आंसर होगा आपका option number second, A, B, C, यह property की वज़े से ही हम नाइलॉन को parachute में यूज करती है, अगर आपको बाइनिंगों 6, 7, 8 की complete summary के notes चाहिए, तो आप notes ले सकते हैं, previous year सारे विद answers आपको मिल जाएंगे, 120 रुपीज, UPI ID है, इन पर आपको pay करना होगा, इसके regarding आप मेरी mail idea, WhatsApp पर क्या कर सकते हैं, मुझसे contact कर सकते हैं, और वहां पर आपको जो notes है, वो मिल जाएंगे, next question 21, यह वाला sequence तो मुझे लगता है, आपको माइन में रट गया होगा, 25 January 2023 में यह question बना था, pause करेंगे, फिर से यहां पर बताएंगे, सारे बच्चे क्या answer है, तो जो correct sequence होगा, process of fiber into wool, जो ratio को उन से संसाधित करने का सही करम निरूपित करता है, तो सबसे पहले तो sharing आना चाहिए, सबसे पहले उन की कटाई होगी, उसके बाद उसकी scouring होती है, जिसमें क्या बोलता है, अभी margin जिसे हम बोलते हैं, जिसमें हम उसकी धुलाई करते हैं, फि उसको roll कर लिया जाता है, यांस को, तो option number second जो है, वो मेरा यहां पर क्या होगा, answer हो जाएगा, next question 22, जो आपका 29 जिन्वरी 2023 में बना, out of the flowing option, which one is related to silk production, निम्न विकल्मों में से कौन सा विकल्प रेशम के उत्पादन से जुड़ा है, यह हमको बताना है, तेकि सेरी culture जो हो कर केटरप्लियर बनना था, जब हम उसका पूरा कल्टिवेशन कर रहे हैं, हम सिल्क वॉम को मलबरी की लीव्स पर रख रहे हैं, तो उनका कल्टिवेशन करना ही, सिल्क वॉम का क्या बनाने के लिए, सिल्क बनाने के लिए, उसे हम क्या बोलते हैं, उसे तो हम सेरी culture बोलत लगते है कल्टिवेशन ओफ मलबरी प्लांट जहां पर हम शेहतूद के पौधे लगाते हैं तो शेहतूद के पौधों की जब खेती करते हैं उनका कल्टिवेशन करते हैं किसलिए ताकि जो सिल्क वॉम है वह उन सेहतूद की पतियों को खा सके in order to feed तो वो होता है आपका मौरी कल्चर तो यह दोनों टाम ही आपके सिल्क प्रोडक्शन रेशम के उत्पादन से संबंदित हैं तो ओप्षिन नमबर सेकें यहां पर सही होगा रेशम कीट पालन और शेहतूत क्रशी शेहतूत की क्रशी इसलिए की जाती है ताकि जो सिल्क वाम ह जो रेशम कीट है वो भहां पर पत्तियों को खा सकीए और उनका कल्टिवेशन करना रेशम के कीटो का कल्टिवेशन करना सिल्क स sociedad को करता है अपका सही होगा नेक्ट कोशन देखते हैं जो आप Kap 1 फयवरजार 23 में बना में सैड में लिख वाया था होता है आप यहां पर आ लिखेंगे इस मेड़ आफ रिपीटिड चेंज ऑफ एस्टर नोट्स में भी लिखा है इसलिए आप वहां से देख सकते थे तो जो बच्चे नोट्स अच्छे से पढ़के गए थे 2023 में उन्होंने अच्छा स्कोर किया मैक्जिमम स्कोर जो है बच्चों ने 28 भी किया है 27 भी किया है और 23, 24, 25 तो बहुत सारे बच्चों ने जो है इसकोर किया था पिछली बार भी और अगर आप नोट्स सारे प्रिवियस यर ये सिरीज आप सब देख कर जाती है तो आपको इस बार भी 23, 24 प्लस नंबर लाने से क बात बिल्कुल लिखी है NCRT की भूग में जब आप छैप्टर खो लेंगे सिंथेटिक फाइवर वाला कि पोलेस्टर इज मेड़ आप और रिपीटिड चैन ऑफ एस्टर विच इस केमिकल डैट गिव करेक्ट्रिस्टिक्स कैसी फ्रूटी स्मैल जो है यहां पर देखने क की प्रॉपर्टी होती है कार्बन की यह क्या करता है इसको लॉंग चैन में बना देता है तो यह जो रिपीटिड चैन बनती है क्योंकि वह क्या है यह एस्टर क्या है किसके बने होते हैं यह कार्बन हाइड्रोजन और ऑक्सिजन के होती है यह बात भी यहां पर बिल्कुल सही है तो बोथ S1 and S2 are correct और S2 इसकी सही व्याख्यान कर रहा है repeated chain से मतलब यहाँ पर यही है यह repeated chain of ester है क्यों है क्योंकि ester जो होता है किसका बना होता है carbon hydrogen और oxygen का बना होता है और यह जो carbon है इसी की वज़े से यह जो determination property है वो हमें देखने को मिलती है और जो long chain है polyester की वहाँ पर देखने को मिलती है तो S2 उसका reason भी सही है और S1 भी सही है तो दोनों बात यहाँ पर सही हो वो सही व्याख्यान भी कर रहा है explanation भी कर रहा है option 1 जो है वो मेरा यहाँ पर answer होगा next और last question आज की class का जो 7 February 2023 यहाँ पर भी 22 लिख दिया है 7 February 2023 में अभी जो shift हुई थी उसमें आपका यह question बना था step for production of silk are given blue simple मैंने पीछे भी समझा दिया था अब इनको सही sequence में arrange करना है कि जो रेशम का production होता है जो हमें रेशम प्राफ्थ होता है silk warm से रेशम के कीट से उसका सही sequence हमें यहाँ पर बताना है सबसे पहले क्या होता है अगर आपने पीछे अच्छे से समझ लिया है तो आप वीडियो को pause करके भी अपना answer जो है वो select कर सकते हैं सबसे पहले जो female silk moth होती है वो अंडे देती है तो सबसे पहले तो बी आएगा और जब सबसे पहले बी आएगा तो यह option हो गया यहाँ पर बाहर तो याद रखेंगे जो female silk moth होती है वो क्या करेगी सबसे पहले अंडे देगी एग जो है वो वहाँ पर देगी उसके बाद क्या होता है इन अंडों को warm किया जाता है with a suitable temperature और यह hatch करते है यहाँ से hatch होकर क्या मिलता है लार्वा जो है वो हमें मिलता है एग आ वार्म विद इन a suitable temperature इनको warm किया जाता है suitable temperature पर और यह क्या हो जाते है for larva to hatch ताकि hatch होकर अंडा फूट कर क्या निकले वहाँ से जो लार्वा है वो हमें प्राप्त हो B के बाद D आना चाहिए तो यह हमें एक मातर 4th option में देखने को मिलता है और यही हमारा answer होगा अब अंडा फूट यहाँ वहाँ से लार्वा जो है वो निकल लिया उसके बाद क्या होता है यह जो लार्वा होता है इसी लार्वा को हम silk warm भी बोलते हैं याद रखेंगे यही लार्वा या silk warm जो होता है जिसे हम caterpillar भी बोलती है our captain clean tray along with fresh mulberry leaves जो mulberry leaves की पतिया होती है अब लार्वा यह जो silk warm है रेशम का कीट है या caterpillar है इसको जो mulberry की पतियां होती है उन पर रखा जाता है ठीक है और उसके बाद क्या होता है 20-25 दिन तक ही खूब खाता पीता है caterpillar और जब यह खाता पीता है तो उस stage में यह क्या कहलाता है उस stage में यह फ्यूपा कहलाता है खाना पीने पूरा करने के बाद ये Caterpillar क्या करता है खाना बंद कर देता है और उसके बाद ये अपने इड़्द गिर्द जो है सिल्क का फाइवर जो है मैंने बताया था एड़ की शेप में इस तरह सी गूंते वे सबसे हो जाएगा तो फिर बाद में आपका AI एगा और सबसे लास्टन हो जाएगा F, Fiverr are taken out of from ककून तो जब उस ककून को उबलते वे पानी में डालते हैं या सन की प्रिजेंस में रखते हैं या उसको स्ट्रीम करते हैं तो जो Fiverr है वो वहां से ककून में से निकल जाता है तो option number 4 यहाँ पर जो है आपका सही होगा यहाँ पर पूरे step भी लिखे है देखे पूरा मैंने लिख भी दिया है एक साथ तो इसका screenshot भी खीश सकते हैं कि female जो मौत होती है वो अंडा देती है जिसे हम larva या caterpillar या रेशम का कीट बोलते हैं ठीक है फिर उसके बाद क्या होता है यह caterpillar जो है आगे चलके वरधी करता है और इस सवस्था में जब यह प्रवेश करता है पूरा वरधी कर लेता है तो यह pupa जो है वहाँ पर कैलाता है फिर उसके बाद जो है यह अपने उपर 8 की shape में 8 की शेफ में इस तरह से क्या करता है यह कैटरपि लर्डड जो है, फाइवर को जो है जो प्रोटीन का बना होता है वह अपने उपर उसकी लेडर बना लेता है और अपने आपको पूरी तरह से, वह कवर कर लेता है इस ककुन से तो इस तरह से यह पूरा प्रोसेस होते है और मुझे लगता है अच्छे से आपको क्लियर भी हो गया होगा